हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के current affair analysis लेक्चर में, जिसमें Indian Express, PIB and other sources से ली गई न्यूज़ को होलिस्टिकली एनालाइज किया जाएगा आपके prelims, mains एंड interview को ध्यान में रखते हुए। ये लेक्चर आपके UPSC, स्टेट pcs exams के लिए उपयोगी साबित होगा। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। वहाँ जाना है, ज्वाइन करना है चैनल डेली current affairs के पीडीएफ्स के लिए। स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर भी एक मोटिवेशनल कोट से। The only source of knowledge is experience, ये कहते हैं अल्बर्ट आइंस्टाइन। ठीक है, आपको एक्सपीरियंस करके पता चलेगा कि आपकी आंसर राइटिंग कैसी हो रही है, आपको उसके बारे में और नॉलेज गेन होगी। ठीक है, अबाउट स्ट्रक्चरेशन और अबाउट प्रिपरेशन। ठीक है, आपको, आपको ना धीरे धीरे एक्सपीरियंस होता जाएगा और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं महिमा मिश्रा प्रेजेंट करती हूँ आज का Indian Express newspaper analysis. Index देखते हैं क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है। Global partnership in artificial intelligence हुई है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कुछ वर्ड्स हैं, व्यूज़ हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं gs paper 3 के लिए। नेक्स्ट पढ़ेंगे पॉम्पे रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर, इससे पीड़ित एक, एक वुमेन थी जिनकी डेथ हो गई। उनकी महज उम्र कितनी थी? 24 years. National rare diseases policy 2021 इसी से रिलेटेड है, पढ़ेंगे। <clears throat> GS paper through, uh, GS paper 2 के लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट पढ़ेंगे rare half female and half male bird spotted. ठीक है, ये इम्पोर्टेंट है prelims के लिए या फिर, अ, जो वन लाइनर current affairs होते हैं ना कि अभी रिसेंटली कौन सी रेयर हाफ बर्ड देखी गई है जो हाफ फीमेल है हाफ मेल है। ठीक है, इसका नाम इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट देखेंगे gold fish dangerous for ecosystem. Gold fish वाली पेट हो, मतलब पेट वाली फिश होती है जो एक्वेरियम्स में रखी जाती है। अगर उसे इकोसिस्टम में छोड़ देंगे, ऐसे जंगल में बाहर, अ, मतलब, मतलब अगर वाइल्ड ऐसे छोड़ देंगे तो क्या होगा, ये काफ़ी मॉन्स्टरस रूप ले लेती है। ठीक है, तो इसे एक्वेरियम में ही रखा जाता है। पहली न्यू-, पहली न्यूज़ से स्टार्ट करते हैं। Calling for caution, PM flags needs for ethics, democratic values in AI. यहाँ पे क्या है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बोला है कि जैसे जैसे वर्ल्ड ट्रांसफॉर्म हो रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इवॉल्व हो रही है, ये जितनी यूज़ कर रही है ना उतना ही थ्रेट भी, अ, लेके आ रही है सोसाइटी के लिए। AI is transformative but बहुत ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, बहुत ही सावधानी से, सतर्कता से हमें इसका यूज़ करना चाहिए। एल्गोरिदम्स जो हो वो फ्री ऑफ बायस हो। ठीक है, कि ऐसे नहीं कि वो कि, अ, किसी पर्टिकुलर पार्टी के ही काम आ रही है।
हमें लोगों को ये भरोसा दिलाना है कि हम जो एआई, जो कंट्रीज़ उनके लिए एआई डेवलप कर रही है वो उन्हीं के लिए बेनिफिट लेके आएगी। पीएम फ्लैग्ड डीप फेक, यानी कि जो डीप फेक जैसी प्रॉब्लम होती है, अभी रश्मिका मंदाना वाली मैंने न्यूज़ कवर की थी। डीप फेक के बारे में मैंने आपको अच्छे से सबको समझाया था। साइबर सिक्योरिटी, साइबर टेररिज्म जैसी प्रॉब्लम्स बहुत उठती चली जा रही है। पीएम ने बोला कि अगर अगर टेररिज्म में साइबर टेररिज्म को अगर फैलाया जाएगा, मीन साइबर के तरीके से इंटेलिजेंस का यूज़ करते हुए क्या हो रहा है, साइबर को, आतंकवाद को फैलाया जा रहा है, तो ये कितना डेंजरस होगा सोसाइटी के लिए। He also asked if there could be an audit mechanism to categorize, यानी कि उन्होंने कहा कि अगर ऐसा कुछ हो सकता है कि क्या कि जो एआई है उसे कैटेगराइज कर दिया जाए red and yellow and green में। ग्रीन वो हो जो हाई रिस्क मशीन्स हो, मशीन्स मीन्स एआई का यूज़ हो, ठीक है। और रेड में, जो रेड में होंगी वो हाई रिस्क होंगी, वहाँ पे कंज्यूमर और अवेयर रहेगा कि उनकी प्राइवेसी कहीं लीक ना हो जाए, क्योंकि वो वहाँ पे रेड रहेगा साइन, ठीक है। तो ऐसा कुछ प्रधानमंत्री ने बोला है कि कैटेगराइज करना चाहिए। India is negotiating GPAI members with the consensus on a declaration document ताकि प्रॉपर यूज़ हो सके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का और इसे डेमोक्रेटाइज्ड बना सके। डेमोक्रेटाइज्ड का मतलब क्या होता है? To the people, for the people, by the people, ठीक है, कि लोगों को फ़ायदा पहुंचाए एआई, नुकसान ना पहुंचाए। यहाँ पे डीपीआई यानी कि डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर अप्रोच को ध्यान में लेते हुए चलना है। इस बार एग्रीकल्चर को भी इंक्लूड किया गया है थीम में कि हम एआई का कैसे यूज़ कर सकते हैं सस्टेनेबल एग्रीकल्चर के लिए। प्रीवियस थीम हेल्थ थी, climate action and building a resilient society थी, ठीक है। ये वाले कीवर्ड्स, ये वाले स्टेटमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, interview के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एआई जैसे जैसे थ्रेट अपना बढ़ाता जा रहा है ना, तो ये एक चलन में रहने वाला टॉपिक है, क्वेश्चन एक्सपेक्ट किया जा सकता है। When democratic values are attached to technology, then it works as a multiplier toward inclusion. यानी कि अगर हम डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को अगर हम टेक्नोलॉजीज़ के यूज़ में ला देंगे तो क्या होगा, ये काफ़ी इंक्लूसिव बनेगी, जो लोअर सेक्शंस हैं सोसाइटी के उन्हें फ़ायदा उन्हें मिल पाएगा। So AI future will also depend on human and democratic values. अभी काफ़ी सारे एथिकल इश्यूज हैं एआई के साथ।
ठीक है, तो उन सबको डील करना है डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ डाल के। In India many languages are spoken in thousands of dialects, यानी कि इन्होंने बोला है कि इंडिया में बहुत सारी लैंग्वेजेस बोली जाती हैं। हमने एआई को भी यूज़ किया है कि वो काफ़ी सारी लैंग्वेजेस को आ, में कम्युनिकेट करके लोगों को फ़ायदा पहुंचा सके। ठीक है, इन्होंने बोला है पीएम ने कि कुछ ऐसा हो सकता है कि अगर जो पुरानी, बहुत पुरानी लैंग्वेजेस हैं, अगर एआई उन्हें रिवाइव कर सके या दोबारा से लेके आ सके तो ज़्यादा अच्छा होगा। ठीक है, Sanskrit literature can be further through AI. <clears throat> वो संस्कृत लिटरेचर जिनका इंटरप्रिटेशन काफ़ी मुश्किल है या वो लैंग्वेजेस जो लुप्त होती जा रही हैं, ठीक है, उन्हें वापस लेके आने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा। Missing volumes of Vedic maths. India क्या है? इंडिया फाउंडिंग मेंबर है global partnership on artificial intelligence का and the incoming chair of grouping have joined the multi stakeholder initiative in June 2020। ठीक है, जब ये लॉन्च किया गया था। It consist of 28 members nation along with the European Union. ठीक है, ध्यान रखना है ये। पढ़ लेते हैं इसके बारे में कुछ। लॉन्च किया गया था जून 2020 को with 15 members. Global partnership in artificial intelligence is is described as the fruition of an idea developed within G7. ठीक है, जो जी सेवन कंट्रीज़ है ना, उन्होंने क्या कहा कि हम ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन एआई को डेवलप करते हैं ताकि काफ़ी सारे लीडर्स की उसमें पार्टिसिपेशन हो सके एंड एक कंसेंसस पे आ सके, एक डॉक्यूमेंट रिलीज़ कर सके जो गाइडलाइन देगा एआई के प्रॉपर यूज़ को। ठीक है, it is a multi stakeholder initiative on artificial intelligence. इसका एम क्या है? The gap to fulfil the gap between theory and practice on AI. Theory में क्या है कि हाँ, एथिकल यूज़ होना चाहिए एआई का, इंक्लूसिव होना चाहिए, इक्विटेबल होना चाहिए, बट प्रैक्टिस में ऐसा अभी नहीं है। ठीक है, इस चीज़ पे ध्यान देना है। The initiative facilities facilitates international cooperation on artificial technology. जो आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी मशीन्स हैं या टेक्नोलॉजीज़ हैं उनमें कोलैबोरेशन मांगती है। ठीक है, ये वाला इनिशिएटिव कि वर्ल्ड लीडर्स आपस में कोलैबोरेट करें, scientist, science industry, civil society, governments, international bodies and academia, ये सारे कोलैबोरेट करें ताकि सोसाइटी का वेलफेयर हो सके।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे पॉम्पे डिजीज़। एक निधि शेरोल थी जिन्हें जे, जो भारत की फर्स्ट एक ऐसे पेशेंट है जो पॉम्पे डिजीज़ से जूझ रही थी। ठीक है, उनका निधन हो जाता है यहाँ। तो ट्वेंटी टेन यानी कि टू थाउजेंड टेन में निधि के फादर ने क्या स्टार्ट किया, ऑर्गेनाइजेशन फॉर रेयर डिजीज़ेज़। ये first N G O in the country for rare diseases. ये एग्जांपल आप नोट करेंगे gs paper 4 के लिए, ऐसे ही नहीं हाईलाइट किया है मैंने। ठीक है, gs paper 4 में अगर कहीं एम्पैथी वगैरह का कोई एग्जाम्पल होता है ना तो आप लिखेंगे कि उनकी बेटी एक रेयर डिजीज़ से जूझ रही थी तो उन्होंने क्या कहा, वो उन्होंने क्या किया, रेयर डिजीज़ेस से जूझने वाले लोगों को, लोगों, अ, अ, की हेल्प की। इसे कहते हैं एम्पैथी। ठीक है, तो ऐसे करते हैं न्यूज़पेपर का एनालिसिस कि आपको पता रहे कि कौन सी चीज़ मेरे कौन से पेपर में काम आएगी। <clears throat> देखते हैं रे-, अ, rare genetic disorder also called the glycogen storage disease type 2। Pompe disease क्या है? ये एक रेयर जे-, अ, जेनेटिक डिसऑर्डर है जिसमें respiratory, heart problems and muscle की प्रॉब्लम, मूवमेंट में दिक्कत होती है, सारी दिक्कतें एक साथ आ जाती हैं। ठीक है, caused by deficiency of an, of an enzyme acid alpha glucosidase. ये याद रखना है क्योंकि पॉम्पे डिजीज़ न्यूज़ में है। किस वजह से होता है? आर ओ ए आर ओ जो एग्ज़ाम आ रहा है उसके लिए भी इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, किसकी कमी से होता है? एंजाइम की कमी से होता है, एसिड अल्फा ग्लूकोसाइडेज। ये चीज़ ध्यान रखनी है, भूलना नहीं है। This enzyme is crucial for breaking down the glycogen into glucose within the lysosomes of cell. ठीक है, जो, जो सेल का जो लाइसोसोम होता है ना, उसके अंदर ग्लाई-, अ, मतलब ग्लाइकोजन को ब्रेक कर सकता है ग्लूकोज में, कन्वर्ट कर सकता है ये एंजाइम ग्लूकोज में। ठीक है, ये थोड़ा बहुत समझना एंड याद रखना इम्पॉर्टेंट है। इसमें कुछ सिम्टम्स होते हैं, मसल की वीकनेस होती है, इंसान को चलने में बैठने में बहुत दिक्कत होती है। ठीक है, रेस्पिरेटरी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ। यहाँ पे हार्ट की मसल्स की ना, अ, जो हार्ट मसल वॉल को ना, अ, मतलब उसकी थिकनिंग हो जाती है। ठीक है, तो जिस वजह से हार्ट भी प्रॉपर तरीके से फंक्शन नहीं करता। अभी इससे रिलेटेड कोई, अ, ख़ास ट्रीटमेंट तो नहीं है, बट कुछ, अ, क्योर लिया जा सकता है पेशेंट की क्वालिटी ऑफ लाइफ को ठीक करने के लिए। एंजाइम रिप्लेसमेंट थ्योरी, अ, थेरेपी हो सकती है। Standard, uh, standard treatment involves infusion of missing enzymes, enzymes to elevate glycogen buildup. ठीक है, ग्लाइकोजन को बिल्ड करने के लिए इम्पॉर्टेंट जो एंजाइम्स होते हैं वो बॉडी में डाले जाएंगे, बट इसका कोई परमानेंट ट्रीटमेंट नहीं है।
रेयर डिजीजेस, रेयर डिजीजेस नाम से ही पता चल रहा है वो डिजीजेस जो काफ़ी रेयर हैं, ठीक है। एग्जाम्पल कौन कौन से हैं? Lysosomal storage disorder, Pompe disease, cystic fibrosis, muscle dystrophy, spina bifida and haemophilia. ये कुछ इंपॉर्टेंट डिजीजेज हैं रेयर डिजीजेस में। gs paper 2 में अगर कोई क्वेश्चन आता है रेयर डिजीज से, डिजीजेस से रिलेटेड तो कम से कम आप ये दो एग्जाम्पल लिखेंगे, पॉम्पे डिजीज़ एंड हेमोफीलिया, ठीक है, याद रखना है। अबाउट 95% जो रेयर डिजीजेस देखी गई हैं उनका कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है। Less than 1 in ten, ten patients receive disease specific treatment. 80% of these diseases इनके जेनेटिक ओरिजिन है। मेजर प्रॉब्लम ये है कि नॉलेज इसके बारे में अभी बहुत कम है, ठीक है। लोगों में अभी रेयर डिजीज़ेस की अवेयरनेस स्प्रेड नहीं है, नॉलेज नहीं है, ठीक है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट नहीं है अभी इस, इस क्षेत्र में, ठीक है, क्योंकि रेयर, रेयर डिजीज़ेस ये आज का कोई, कोई मैटर नहीं है, ये काफ़ी सालों से हो रहा है, ठीक है। रेयर डिजीज़ेस अब देखने को मिल रही हैं काफ़ी, बट उसके हिसाब से रिसर्च एंड डेवलपमेंट नहीं है, इन्वेस्टमेंट नहीं है। Rare diseases patients are orphans of health system, often denied diagnosis, treatment and benefit of research. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, बहुत एम्पैथेटिक लाइन है आपके आ, आ, मतलब आंसर के लिए कि जो रेयर डिजीज़ेस के पेशेंट्स होते हैं वो हेल्थ सिस्टम के अनाथ होते हैं, उन्हें ज़्यादातर स्वास्थ्य सुविधाएँ नहीं मिल पाती। Rare diseases not only affect the persons diagnosed but also the impact of families, friend, caretaker, society as a whole. ठीक है, ये, ये वाला पॉइंट आप सबसे नीचे लिखेंगे अपने आंसर में। नेशनल रेयर डिजीज़ पॉलिसी लेके आई, लेके आई गई थी 2021 में। इसका एम क्या था? रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ाएँगे and local production of medicine को बढ़ाएँगे ताकि इसकी इंक्लूसिवनेस, एक्सेसिबिलिटी, अफोर्डेबिलिटी बढ़ सके। ये जो मैंने अभी कीवर्ड्स बोले हैं बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है, आंसर में लिखना ज़रूरी है। Lower cost of treatment of rare diseases, यानी कि इसका एम क्या था कि जो रेयर डिजीजेस, अब रेयर डिजीजेस हैं, ठीक है, उतनी इंक्लूसिविटी तो नहीं है, अफोर्डेबिलिटी भी नहीं है, तो इसकी ना कॉस्ट काफ़ी हाई होती है क्योंकि बहुत बड़े-बड़े एक्सपर्ट एंड साइंटिस्ट, जो हेल्थ एक्सपर्ट होते हैं वो ठीक कर पाते हैं, ठीक है, या फिर वो, अ, कुछ मतलब टेम्प्रेरी बेसिस पे ठीक कर पाते हैं, उसी की कॉस्ट इतनी हाई होती है।
इसका एम क्या था पॉलिसी का कि उस कॉस्ट को कम करेंगे। Screen and detect rare diseases early for prevention. Major provisions क्या है इसमें, कैटेगराइज किया है डिजीजेस को। ग्रुप वन में कौन सी हैं जो एक बारी में ठीक हो जाएंगी, ग्रुप टू में क्या है, लॉन्ग टर्म या लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट चलेगा। ग्रुप थ्री में कौन सी हैं diseases, available treatment but challenges in patient selection, high cost and life long therapy. Designate करेंगे designation of eight health health facilities as centre of excellence. Centre of excellence मतलब आ, मतलब एक्सीलेंस का मतलब होता है कि वहाँ पे एक्सीलेंट हेल्थ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराई जाएंगी। One time financial support for up to five crore for upgrading diagnostic facilities. ये इंपॉर्टेंट है, फंडिंग भी इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, हेल्थ केयर को प्रोवाइड करने में ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है ये वाला point. Creation of national hospital based registry of rare diseases, ensuring comprehensive data definition for research and development purpose. ठीक है, ध्यान रखने हैं ये पॉइंट्स, पढ़ के छोड़ नहीं देना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे, the gold fish a cute pet in a bowl, giant threat when free in a lake. यानी कि मैंने आपको बताया था कि अगर इसे वाइल्ड छोड़ दिया जाएगा किसी इकोसिस्टम में तो क्या होगा, ये वहाँ पे जाके तहस नहस मचा देगी, क्योंकि ये कुछ भी खा लेती है और सब कुछ खा लेती है। इस फिश को ना होम डेकोर के लिए यूज़ किया जाता है, जो एक्वेरियम्स होते हैं ना उसमें गोल्ड गोल्ड जो गोल्डन फिश होती है उसे डाला जाता है। ये स्पीशीज़ ऑफ कार्प है, नेटिव टू ईस्ट एशिया। ठीक है, अगर इसे वाइल्ड में रिलीज्ड वाइल्ड में अगर रिलीज़ कर दिया जाए तो ये बहुत ही हम्बल फिश होती है, बट वाइल्ड में चले जाए तो काफ़ी मॉन्स्ट्रस अपना रूप ले लेती है। They can even kill off native marine wildlife and contribute to the destruction of fragile and economically valuable system, ecosystem. यानी कि जो इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है, बहुत फ्रेजाइल है, जैसे कि मैनग्रोव इकोसिस्टम आप देखेंगे ना, वहाँ के जो जो इकोटोन आपने पढ़ा होगा, ठीक है, आ, मतलब इकोलॉजी में इकोटोन का क्या क्या आ, वो होता है कि दो डाइवर्स इकोसिस्टम के बीच वाले जो एरिया होता है ना उसे इकोटोन कहते हैं। ठीक है, जैसे कि ये समुद्र है, यहाँ पे लैंड है, ठीक है, यहाँ पे पेड़ है, तो जो ये वाला एरिया होगा ना ये इकोटोन होगा। यहाँ पे इसकी भी स्पीशीज़ पाई जाती है, इसकी भी स्पीशीज़ पाई जाती है, तो ये काफ़ी फ्रेजाइल इकोसिस्टम माना जाता है। अब इस फ्रेजाइल इकोसिस्टम को हार्म करती है गोल्डन फिश।
ठीक है, याद रखना है क्योंकि ये कुछ भी खा लेती है एंड सब कुछ खा लेती है। क्लाइमेट चेंज में या वाइटल रोल। <clears throat> ठीक है, गोल्ड फिश की जो कैपेसिटी होती है कि वो अडॉप्ट कर लेती है वार्म वाटर में। क्लाइमेट चेंज बढ़ रहा है, ठीक है, तो अब क्या हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जिसकी वजह से सी लेवल जो सरफेस टेम्परेचर है सी का वो काफ़ी राइज हो रहा है और ये अडेप्ट कर जाती है, काफ़ी वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर को टॉलरेट कर जाती है ये वाले फिश। इसका मतलब क्या है, अ, हम जो, हम जिस इकोसिस्टम को बचाने की कोशिश कर रहे हैं ये उस इकोसिस्टम पे हावी हो सकती है। ठीक है, पुअरली ऑक्सीजनेटेड वाटर, जहाँ पे ज़्यादातर, अ, जो मरीन एनि-, अ, जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं उन्हें दिक्कत होती है, ये वहाँ पे अडॉप्ट कर लेती है। <clears throat> नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे, एक extremely rare half female and half bird को स्पॉट किया गया है by a University of Otago zoologist. Wild green honey creeper with a distinct half female half blue male plumage. यहाँ पे दिख रहा है हाफ ग्रीन है हाफ ब्लू है, मेल पार्ट फीमेल पार्ट। ठीक है, इसे हनी ग्रीन क्रीपर कहते हैं। इसका मतलब क्या होता है, जाइनो, जाइंड्रोमॉर्फी। इसका मतलब क्या होता है कि एक ही, अ, स्पीशीज़ में या एक ही इंडिविजुअल स्पीशीज़ में दो सेक्स मिलते हैं, मेल और फीमेल दोनों मिलते हैं। ठीक है, तो ये टर्म याद रखनी है। ये कुछ ऐसे दिखती है ये, तो ये ऐसे जो बर्ड्स होती है ना, काफ़ी सेक्सुअल बिहेवियर जो होते हैं बर्ड के, ये, अ, आइडेंटिफाई करने में इम्पॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि सेक्सुअल बिहेवियर और मैच्योरेशन इज़ इम्पॉर्टेंट टू वो टू, अ, मतलब हम कि अगर कोई इकोसिस्टम को सर्वाइव करना चाहते हैं या बायोडाइवर्सिटी को हम, अ, अपने काबू में रखना चाहते हैं, काबू में मतलब एक्सटिंक्ट ना हो जाए, ठीक है, अगर बचाना चाहते हैं हम बायोडाइवर्सिटी को तो ये सारी चीज़ें पढ़नी इंपॉर्टेंट होती हैं। ठीक है, आपको इस बर्ड का नाम याद रखना है, हनी ग्रीन क्रीपर। आज के लिए न्यूज़पेपर में था बस इतना ही। मिलते हैं कल। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, वहाँ जाना है, ज्वाइन करना है डेली करंट अफेयर के पीडीएफ्स के लिए। ये आपको आज के आज ही नोट कर लेना है ताकि आपके पास खुद के बनाए हुए नोट्स हों जो एग्जाम के दो दिन पहले भी रिवाइज़ किए जा सकें। ठीक है, पीडीएफ ये, अ, पीडीएफ जो ये वाली है आज खुलनी चाहिए, आज ही बंद हो जानी चाहिए, फिर कभी नहीं खुलनी चाहिए। ठीक है, आपको खुद के, आपके खुद के नोट्स खुलने चाहिए बार बार। तो मिलते हैं कल। Thanks for watching, thank you so much.